दोस्तों भी सब्स्राइब करें हमारे चैनल एक्साटिप्स क्लासिस को और साथ ही में दबाएं नोटिफिकेशन बेल को ठागी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो आप लोगों तक बिना किती रुकाबट के पहुंच सकें हलो फ्रेंट्स दोस्तों इस वीडियो में हम लोग sse serial 2018 के बारे में देखेंगी कि कब इसका नोटिफिकेशन आएगा और कब इसका टीयर वन एक्जाम होगा कब इस वीडियो में हम लोग इसकी पूरी जानकारी को देखेंगी तो आप लोग इस वीडियो को एंट तर देखे चले देखते हैं दोस्तों इससाल जो इसका नोटिफिकेशन है अप्रोक्समेटली आपका मार्च के महीने में रिलीज होगा और दोस्तों इस वार जो कुल पोस्टे हैं वो 9500 है या अप्रोक्समेटली कुल 9500 पोस्टे हैं और दोस्तों इसमें कुल जो पोस्ट होती है वो इस बार पद भरे जाने है दोस्तों जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं ससी सीजील कर नोटिफिकेशन की डेट इसमें दे रहे हैं जिसमें मार्च 2018 है और ऑनलाइन रेजिस्टेशन एक महीने बाद होने लगते हैं तो अपरेल में हो गया आपके और ऑनलाइन रेजिस्टेशन की आपड़ देट माई क्योंकि अपरेल से माई एक ही महीने तक चलते हैं और दोस्तों पहला टीएर टीर minder होगा आपका वह जून तो कि टीर वन का रिजल्ट है दोस्तों वह आपका से अप्तंबर दो जार रहे के लाज तक आएगा तो उसी तरीके से आगे की नोटिफिकेशन अपडेट सून दे रहा है पर जल्दी आपका ये सब कुछ आ जाएगा अगला देखते हैं दोस्तों आप कुछ पोस्टों के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों जैसे कि किस पोस्ट के लिए कितनी एज रिक्वाइड है ये देखते हैं दोस्तों असिस्टेंट इन सी एसेस में आपकी जो एज है वो दोस्तों 20 से 30 साल तक वाले अपलाई कर सकते ह और statical investigator grade second में maximum 32 साल है और assistant IB में दोस्तों 21 से 30 साल है और दोस्तों suspector in Central Bureau of Narcotics में आपको 20 से 30 साल तक assistant informant officer में दोस्तों 30 साल तक apply कर सकते हैं और बागी सारी poster के लिए 18 से 18 साल तक apply कर सकते हैं दोस्तों जो भी relaxation है वो सारी category wise अलग है जैसे OVC candidates को over age जो सब के लिए है journal category के लिए है उससे अटके दोस्तों 3 साल की छूट मिलती है उन्हें age में और SCST को मिलती है 5 साल की physical handicap को 10 साल की और उसी तरीके से बाकियों को जो आप देख सकते हैं इस तरीके से छूट मिलती है दोस्तों इसकी जो फीज है SSC CGL की दोस्तों वो 100 रुपीज रहती है और जो भी SCST कंडी रेट से उनके लिए दोस्तों यह फिरी रहता है तो इसकी फीज जो आप online भी पे कर सकते हैं और STST वालों के लिए फिरी रहता है तो उनने पे करने की ज़रूट नहीं है दोस्तों इसके आप apply कर सकते हैं SSC की official website ssc.nic.in पर जाकर के अब दोस्तों देख लेते हैं इसके slavers के बारे में slavers वैसे तो आप लोगों को पता ही है maths हो गया, English, GS और reasoning तो यह 4 slavers हैं और आप लोगों के पास time कम बचा हुआ है तो आपनी preparation में लग जाईए अच्छी तरीके से अगर कर रहे हैं तो उसे भी और improve कर दिए ताकि इस साल 2008 में आप अपनी job को share कर पाएं तो दोस्तों आप लोगों को कैसी वीडियो लगी अपने comment जरूर दे हैं हमें और please इस वीडियो को अपने friends तक share करें ताकि उन लोगों तक भी यह information पहुंच सके Thank you for watching